माशाल्लाह जी, इस पट्टे को अब हम लेके आए हैं जंगल में। इसको हमने बिल्कुल सादे पिंजरे में रख दिया है। ए, बहुत ही अच्छे पिंजरे में पड़ा हुआ था, बहुत ही अच्छे पिंजरे मैंने बनवाया था, एक इसके लिए और एक दूसरे तीतर के लिए। दो पिंजरे, दो चार पिंजरे मेरे पास पहले थे, फिर ये जो है सो हमने पिंजरे फिर बनवाए थे नए। <clears throat> मुझे किसी दोस्त ने बनवा कर दिए थे। बहरहाल इसको मैंने फिर सादे पिंजरे में क्यों कर दिया है, क्योंकि ये मस्ती इसमें ज़्यादा है। जब मस्ती करता है तो भागता दौड़ता है और नोकबाजी करता है। नोकबाजी की वजह से इसने थोड़ी जी अपनी जो है तो नोक ख़राब कर दी। नोक नोकबाजी कर करके इसने अपनी नोक ख़राब कर दी, तो मैं थोड़ा परेशान हो गया। फिर इसके लिए मैं ये सादा पिंजरा लेके आया, क्यों कि अगर ये नोकबाजी करेगा तो इस पर पिंजरा सादा होगा, इसकी पाइप थोड़ी नरम है, तो इसमें जो है सो ये टपे शपे भी नहीं लगाएगा एक तो, और इसमें नोकबाजी करेगा तो इसकी नोक जो है सो ज़ख्मी नहीं होगी। जब तक ये नोक सेट करे और अपना गुस्सा वगैरह तोड़े तब तक इसको इस पिंजरे में रखेंगे। दोस्तों के पास ऐसे तीतर है, मस्तेले या गुस्से वाले तीतर है जो नोकबाजी वगैरह ज़्यादा करते हैं, तो उनसे गुजारिश है कि उन्हीं तीतरों को थोड़ा जा आप ऐसे पिंजरों में रखें ताकि जो नोकबाजी वगैरह करें भी तो उनका जो है ज़्यादा नुकसान ना हो, क्योंकि इसी तरह की अच्छी हमेशा आपको हमारे चैनल पर मिलती रहती है। क्योंकि ये बहुत परेशानी वाली बातें करते तर नोक ख़राब कर जाए, नोक में से खून वगैरह बहना बह जाए या कोई ब्लड आना शुरू हो जाए तो ये परेशानी बन जाती है। फिर तीतर खाना वगैरह सही से नहीं खा सकते, क्योंकि जिसमें गुस्सा या मस्ती ज़्यादा होती है, अच्छे तीतर होते या गर्म मिजाज तीतर होते तो वो जो है सो ऐसा गुस्सा करते हैं, तो उनको का ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान रखना होता है। उनको ऐसे नरम और मुलायम पिंजरे में रखना होता है ताकि तीतर को जो है नुकसान ना हो। अच्छा पिंजरा अब हम इसके लिए बनवाएंगे, पर वो बनवाएंगे नरम पाइप वाला, बिल्कुल नरम, जिसको थोड़ा जब भी ज़ोर दे तो वो मुड़ जाए, बिल्कुल ऐसा नरम पिंजरा बनवाएंगे हम इसके लिए, क्योंकि तीतर अच्छा होगा उसको ऐसे पिंजरे में, सख्त पिंजरे में उनको तकलीफ़ आती है। वीडियो पसंद आए और इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो हम वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thanks for watching my channel. अल्लाह हाफिज़।